मोदी सरनेम मानहानि केस में राहुल गांधी की अपील पर गुजरात हाईकोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। राहुल ने 2019 के मामले में खुद को दोषी ठहराए जाने के फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। हाईकोर्ट ने मंगलवार को राहुल गांधी के इस मामले में कोई अंतरिम राहत देने से इनकार कर दिया। जस्टिस हेमंत प्रश्क छुट्टियों के बाद इस मामले में फैसला सुनाएंगे। पाँच मई को हाईकोर्ट का आखिरी वर्किंग डे है। इसके बाद गर्मी की छुट्टियों की वजह से कोर्ट अगले महीने पाँच जून को खुलेगा। इसके बाद ही इस पर फैसला आ सकता है। सत्ताईस अप्रैल को कोर्ट में राहुल की ओर से सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने अपनी दलीलें रखी थी। उन्होंने कहा था कि राहुल गांधी ने मर्डर नहीं किया है। अगर दोष सिद्धि पर रोक नहीं लगाई गई तो वह आठ साल तक चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। राजनीति में एक सप्ताह भी लंबा वक्त होता है। आठ साल में तो याचिकाकर्ता का राजनीतिक करियर खत्म हो जाता है। सिंघवी की दलीलें पूरी होने के बाद जस्टिस हेमंत प्रश्क ने कहा था, अब शिकायतकर्ता को अपना पक्ष रख लेने दीजिए। दो मई को इस मामले का निपटारा कर देंगे। मैं भी पाँच मई के बाद फ्री नहीं हूँ, मैं भारत से बाहर जा रहा हूँ, इसलिए सब जल्दी ही समाप्त करना होगा। बता दें कि तेईस मार्च को सूरत की सेशन कोर्ट ने राहुल गांधी को धारा पाँच सौ के तहत दो साल की सजा सुनाई थी। हालांकि कोर्ट से उन्हें तुरंत जमानत भी मिल गई थी। कांग्रेस नेता ने कोर्ट से सजा पर रोक लगाने की अपील की थी, जिसे कोर्ट ने इनकार कर दिया था। इसके बाद राहुल ने गुजरात हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है।